नेटवर्क मार्केटिंग की दुनिया में करीब 500 लोग पूरी दुनिया में ऐसे हैं जो 1 मिलियन डॉलर या 7 करोड रुपए से ज्यादा साल आना कमाते हैं अगर इसे 2 मिलियन डॉलर कर दिया जाये तो होता है 1 बिलियन डॉलर साल का ये नेटवर्क मार्केटिंग कम्पनी जानते हैं क्या वो पूछेंगे कौन सी नेटवर्किंग कम्पनी के साथ आप अपना मार्केट बिल्ड कर रहा हैं नेटवर्क मार्केटिंग एकल होती ऐसी इंडस्ट्री हैं हमेशना नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री की तरफदारी करते हैं क्योंकि ज्यादातर लोग बिजनस स्कूल से निकल कर नौकरी ढूनने लगते हैं यह बेवकूपी है नेटवर्क मार्केटिंग की तारीफ करते हुए सुनते हैं तो ये क्लियर हो जाता है कि ये एक जबरदस्त इंडस्ट्री है कमपनी प्रामिस कर रही है कि आप रातों रात अमीर बन जाएंगे बिना मेहनत के पैसे कमा लेंगे तो कुछ कर बढ़े नेटवर्क मार्केटिंग कंजूमर को ज्यादा अच्छे से सिखा समझा सकती है नेटवर्क मार्केटिंग का फायदा है कि इसमें घुसना आसान है, रिस्क कम है और शुरू करने का खर्चा भी कम कब से कम इन्वेस्मेंट में ये शुरू हो जाता है नेटवोक मारकेटिंग एंग ऐसा बिजनेस है जो मौका देता है आम जनता को इसमें जुड़ने कर जिस तरीके से नेटवोक मारकेटिंग इंडेस्ट्री पिछले 10, 15, 20 सालों में उभर कर आई है आजकल बाकी कंपनीज टिरेक सेलिंग कंपनीज की तरफ देखकर सोच रही है कि ये कुछ तो है MLM ने सबसे ज़्यादा देशों में सबसे ज़्यादा लोगों को करोड़ पती बनाया है करीब 16 मिलियन अमेरिकन और 96 मिलियन यानी 9 करोड़ 60 लाग लोग पूरी दुनिया में नेटवोक मारकेटिंग करते है अगर आपके पास choice है, 10 साल job करने की या 10 साल network marketing business करने की, तो network marketing में काम करने का result, better. गाइस एक job करने वाला person हमेजा किसी अच्छे मौक की तलास में रगता है, बस उसे चाहिए एक सही मौका और एक सही ब्यक्ति जो उसके साथ पूरा लोयल्टी से काम कर सके हैं बस फिर क्या सब कुछ आगे बिलकुल आसान है जोब करने वाले परसन को इन्वाइट करना बहुत ही आसान है इविन जो कुछ नहीं करते हैं उन्हें इन्वाइट करना एक बार थोड़ा मुश्किल होता है लेकिन जो परसन पहले से कुछ कर रहा होता है उन्हें इन्वाइट करना बहुत ही आसान है हम यहाँ लोगों के साथ रिष्टे जोड़ना चाहते हैं दुनिया को बहतर जगा बनाना चाहते हैं और असली सफलता होती है एक अंत्रप्रणॉर की जब किसी को कुछ सिखाया जाए और उसे उपर उठते हुए देखें इससे बड़ी कोई खुशी नहीं सही तरीका अब दोकर यहाँ, दो काडिगरेस आपको लोग मिलते हैं सबसे पहहला तब वो, जो कुछ नहीं करता है तो जो कुछ नहीं करता है उसके पास हजारों औप्सम होते हैं चौइसे होती है उसे जो अच्छा लगेगा, वही पगडेगा क्योंकि अगर वो काम नहीं भी करेगा तब पर भी कोई दिक्कत नहीं है चली रहा है तिरे-दिरे जैसे गरवाले चला रहा है चल रहा है इसलिए अब स्कूल जाना और नौकरी ढूनना ये पुराना आइडिया है यानि कॉलेज पास करके जॉब लेकर 40 गंटे काम हर हफ्ते 40 सालों तर वो दिन जा चुके है लेकिन जो परसंग पहले जॉब कर रहा है उसको अगर मैं काम नहीं करूँगा तो मेरी फैमिली को भूखे सोना पड़ेगा लेकिन उसी के साथ-साथ वो सोचता है कि हमें कोई एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल जाए एक ऐसा सही जगर मिल जाए जहां से हम पार्ट टाइब में भी कुछ पर्ण कर सके हर काम को करने के बहतर तरीके हैं पर हम अब भी पुरानों में फसे हैं घैस, remember that, कोई भी जॉब करने वाला पर्षन अपने जॉब से सेटिस्पाइट नहीं होता है इवन अगर उसकी सेलरी एक लाग प्लस भी रहेगी तो भी क्योंकि अगर एक जॉब करने वाला पर्षन अपने जॉब से सेटिस्पाइट होते हैं चाहे वो प्राइवेक सेक्टर हो या फिर गौवर्मेंट सेक्टर हो, तो साथ हमारे इंडिया में करप्सन होता ही नहीं, क्योंकि अक्सर आया दिन आपको दहेना को मिलता है को कोई भी I.S, I.P.S, कोई पुलिस अधिकारी हो या फिर कोई ऐसा गौवर्मेंट पर्सन जो रि इस करोर की सपती जब की गई है तो जिनके पास government job है जब वो अपने job से satisfied नहीं है तो एक normal private job परने वाला person अपने job से कैसे खुश रहेगा तो इसलिए बस वो भी एक अच्छे मोगे की तलास में हमेशा रहते हैं जो person job करते हैं आप उनके पास जाईए उनसे विजट किजिए उनसे मिलिये और जैसा कि हमने आपको बताया हुआ है अपने e-book में पहले से ही कि किसी भी अंजान लोग से आपको कैसे बाचित करना है तो अगर अभी तक आपने ये e-book और audio book नहीं लिया है तो मैंने उसका link description में दे दिया है आप link से e-book और audio book दोनों ले सकते हैं जिससे आपको बहतरीन tricks मिल जाएगा उनके पास जाना है उनसे hi hello बोलना है और उसके बाद आपको पने target पे focus करना है अब जो person job करता है आप उनसे question put up कीजिए कि भाई जो आप job कर रहे है क्या उसके बाद भी आपके private job से retirement के बाद भी आपको कुछ पैसे आते रहेंगे यह से pension वगरा होते हैं या फिर retirement होते हैं क्या वैसे आपको कुछ मिलेगा पीएप को छोड़ कर या फिर in case आपके साथ आपके family के साथ कभी कुछ दुरोटना हो जाती है तो क्या उसके साथ आपके job वाले आपके पीछे खड़े रहेंगे यह आपका support कर सकते हैं देखो गाईस दुनिया बहुत तेज बदल रही हैं और इस बदल दी दुनिया में कभी भी किसी के साथ कुछ भी हो सकता है तो इसलिए आपको हमेशा अपने problems के लिए खड़ा होना पड़ेगा तयार रहना पड़ेगा यह बात आप job करने वाले person से बोल सकते हैं तो guys rare case में यह देखा गया है कि जो private sector होते हैं तो किसी को इतना support नहीं करते हैं अगर आपके साथ कुछ हो जाता है तो आपके जगर किसी दुसरे person को हायर कर लेते हैं और आपको वहां से remove कर देते हैं आपके साथ कुछ भी हो जाए आपके family के साथ कुछ भी हो जाए आपका boss जहां पर आप job करते हैं वह sector वह company आपका support नहीं करेगी हर कोई office में अलग-अलग पदों पर है कोई boss कोई junior मगर यह सब सेम है एक paper पर चपकाई photos की तरह है बस आज हैं कल नहीं वो बस एक लाश की तरह काम किये जा रहे हैं ना खुशी ना काम करने का मज़ा तो guys इन condition में आप एक काम और करते हो अपना और अपने family का life cover term insurance क्योंकि आपको भी यह डर है कि आपके साथ या फिर आपके family के साथ कभी भी कुछ भी हो सकता है तो अब यहां पर आप उनसे यह question put up कर सकते हैं कि आप करवाए हैं या नहीं term insurance अपना और अपने family का लेकिन दोस्तों यहां पर भी जब आपका death हो जाएगा उसके बाद यह आपको पैसा मिलने वाला है क्योंकि यह life cover term insurance है तो दोस्तों आप बताईए कि क्या ऐसे term insurance का आपके life में कोई बहुत बड़ा यगदान है और जब वो पैसा आपकी family को मिलेगा क्या वो पैसा उनको lifetime तक support कर सकता है नहीं कभी भी नहीं हाँ कुछ दिन तक उनके पास support जरूर मिलेगा एक सहारा जरूर बना रहेगा लेकिन जब पैसा खतम हो जाएगा तो उसके बाद उन्हें फिर दर दर भटकना पड़ेगा पैसा आता रहे जब तक आपकी generation रहेगी तो यह अच्छा है या बुरा है अब यहां पर नहीं तो वो company बंद होगी और नहीं कभी आपका generation रोकने वाला है तो यह पैसा हमेशा आता रहेगा क्योंकि यह कोई life cover insurance नहीं है इनफेक्ट समय के साथ साथ पैसा और बढ़ता ही रहेगा और वो काम सिर्फ एक बार होगा और इसमें आप दिन के बस एक दो घंडे दे कर इस काम की सुरुआत कर सकते हैं मान लो अगर ऐसा तरीका हो कि आपको सब कुछ तयार मिले बना बनाया और मालिक भी आप खुदी हो दोनों मिले तो कैसा होगा बोलने का मतलब आपको जीरो से नहीं बनाना पड़ा आपको बड़ा लीडर भी होने की जरुद नहीं नया प्रोड़क भी नहीं बनाना पड़ा और इसम भी तयार ट्रेनिंग भी सेट सब कुछ मिला सिवाए एमप्लॉयर या मालिक के तो ये आपको कैसा रहेगा, क्या आप इसे कर सकते हैं या नहीं, क्योंकि ये बहुत ही आसान है, तो दोस्तो इस condition में वो definitely बोलेगा, हाँ जी क्यों नहीं, ऐसा मौका कौन छोड़ना चाहेगा, मैं इस काम को जरूर करूँगा बिजनस की दुनिया में कोई लिमिट नहीं होती, जितना चाहो बनाओ, दुनिया में सबसे अच्छा बिजनस है, आपका अपना खोद का बिजनस, और दुसरी condition है, जोब जहां पर आपका salary fix होता है, आपके काम बने का target fix होता है, आपको कब आपको जाना है, कब आपको जाना या फिर किसी ऐसे जगह आप fun कर सकें, टूर कर सकें, और permission लेने के लिए भी आपको साज़द बहुत पापड बिलने पड़ जाए, और यहां तक कि अगर आपके family में किसे कुछ होता है, तो भी आपको वहां से permission लेना पड़ेगा, without permission अपने घर पर भी नहीं जा सकते हैं, नौकरी एक सुरक्षित जगह है, सारी जंदगी काम करते रहने के लिए, और गाई, जॉब में आप उतना ही काम करते हैं, जितना कि आपके boss आपको वहां से निकालेना है, आपकी company, आपके boss आपको उतना ही payment pay करते हैं, उतना payment देते हैं, जिससे कि आप उस company को छोड़ न आप उतना ही hard work करते हैं, कि आपकी नौकरी न चले जाएं, और वो बस इतने पैसे देते हैं, कि आप छोड़ के न जाएं, मैं भी अपनी जिन्दगी में ये करते हैं, आपको इस वीडियों से बहुत कुछ सेखने को मिला होगा, तो अगर आप मेरा e-book लिये हैं, तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ पर जाके क्लिक करके प्रोसेश को फालो करके इसको ले सकते हैं, वीडियों अच्छा लगा हो, लाइक करते हैं, चैनल पहली बारे चैनल को सब्साइब करके बिल आगर अपने ज़रू करते हैं, क्योंकि हम आपके लिए ऐसा बै झाल झाल